नमस्कार, हिमाचल प्राइम में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ महिमा सिंह कंवर। शुरुआत करते हैं आपका विधायक LIVE की और हमारे साथ आज विधायक जुड़ेंगे कुटलैहड़ के, कुटलैहड़ से विधायक, साथ ही प्रदेश के कैबिनेट मंत्री वीरेंद्र कंवर। इनके पास एक नहीं बल्कि कई विभाग है। कृषि, पंचायती राज, ग्रामीण विकास एवं पशुपालन विभाग इनके पास है और इनके विभाग के अलावा इनसे जानेंगे कि इन्होंने मंत्री के अलावा बतौर विधायक अपनी विधानसभा में क्या विशेष किया। तो सबसे पहले वीरेंद्र कंवर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Janta TV पर।
नमस्कार जी, धन्यवाद।
जी, चूंकि आप कुटलैहड़ विधानसभा क्षेत्र से विधायक है, साथ ही आप कृषि मंत्री भी है, पशुपालन मंत्री है, पंचायती राज मंत्री, मंत्री के पद के बारे में बाद में बात करेंगे, लेकिन अपनी विधानसभा क्षेत्र में आपने साढ़े चार साल में क्या खास किया?
मेरे अपने विधानसभा क्षेत्र के अंदर जो वर्षों से एक बहुत बड़ी समस्या थी वो थी पीने के पानी की।
जी।
और यहाँ पर ग्रामीण परिवेश होने के कारण हमारा बहुत सारा क्षेत्र जो था वो पिछड़ा हुआ था।
जी।
मैंने जब मैं पहली बार बना था तो बहुत कम जो ऐसी सड़कें थी जो पक्की थी। पीने के पानी महीनों बाद जो था वो यहाँ पर नहीं मिलता था, टैंकरों से पानी जो था वो गांव के अंदर पिलाया जाता था। लेकिन दुर्भाग्यवश जब मैं बना तो पहली बार सरकार कांग्रेस की थी और मैंने इन विषयों को जो है वो बड़ी गंभीरता से समझा, विधानसभा के अंदर विषयों को उठाया, विधायक प्राथमिकता मैंने इसको डाला, लेकिन जितना मैं करना चाहता था उतना मैंने नहीं कर पाया। लेकिन जो विपक्ष में मेरी भूमिका से मेरे अपने विधानसभा क्षेत्र के लोग जो थे वो संतुष्ट थे और उन्होंने जो था वो मुझे भारी बहुमत के साथ मुझे दूसरे दूसरी बार जो है वो जिता करके भेजा।
जी।
और उसमें माननीय धूमल जी मुख्यमंत्री बने तो जो टैंकरों से हम पानी पिलाते थे उसकी जगह हमने सैकड़ों हैंडपंप लगाए, सड़कें बनाना शुरू की, बंगाना हेडक्वार्टर्स के ऊपर जो है वो एस डी एम कार्यालय लेकर के आए, केंद्रीय विद्यालय यहाँ पर लेकर के आए।
हम्म। जी। जी।
और जहाँ हमारा निचला क्षेत्र है सिंचाई के सत्तर से ज़्यादा ट्यूबवेल मैंने उसमें लगाए और जो काम की गति जो थी वो एक विकास की को जो है वो एक नई गति विधानसभा क्षेत्र के अंदर मिली थी।
जी।
लेकिन फिर से चुनाव हो गए और चुनाव में फिर से जो थी वो यहाँ से कुटलैहड़ के लोगों ने मुझे मेरी कार्यों को देखते हुए उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को यहाँ से जिताया, लेकिन प्रदेश के अंदर कांग्रेस की सरकार बन गई और पाँच साल विकास को विराम लगा।
जी। हम्म।
लेकिन इस बार हमने पीने के पानी को हमने प्राथमिकता के ऊपर रखा। आज डेढ़ सौ करोड़ से ज़्यादा हम पीने के पानी के ऊपर खर्च कर रहे हैं और नब्बे प्रतिशत तक जो योजनाएं हमने जल जीवन मिशन में, नाबार्ड में, ए डी बी बैंक से पैसा ला करके आज उनके काम जो है वो पूर्ण होने जा रहे हैं।
जी। जी।
और तीन महीने का सूखा है, लेकिन फिर भी इतनी कोई बड़ी शिकायत जो है वो जनता की तरफ से नहीं है। वहीं दूसरी ओर सड़कों के ऊपर हम दो सौ तीस करोड़ से ज़्यादा स्वीकृत नहीं हुआ बल्कि हम खर्च कर रहे हैं।
जी।
तो आज जहाँ गांव, कोई ऐसा गांव ऐसा नहीं है जहाँ सड़क नहीं है, हमने हर, हर गांव को जो है वो सड़क के साथ जोड़ा है।
जी।
और अभी मैं तो अगर बोलूँगा तो थोड़ा लंबा जाएगा, लेकिन आप साथ में पूछ और भी प्रश्न पूछ सकते हैं।
जी, क्योंकि सी एम जयराम ठाकुर जब भी कहीं जाते हैं तो उनकी तरफ से यही कहा जाता है कि विकास हमारी तरफ से किया गया, लेकिन कोविड एक बड़ी चुनौती थी। आपके विधानसभा क्षेत्र के लिए कोविड की बात की जाए तो कितनी बड़ी चुनौती?
बहुत बड़ी चुनौती थी।
हम्म
मेरे विधानसभा के क्षेत्र के अंदर जैसे ही लॉकडाउन लगा, लेकिन हमने लॉकडाउन में भी घर बैठ करके नहीं देखा।
जी।
हमने गांव गरीब की जहां चिंता की, दिहाड़ीदार मजदूर की, प्रवासी जो लोग यहाँ पर थे कि उनको क्या मोदी जी की तरफ से था, पार्टी की तरफ से, कि ऐसे लोग जो है वो भूखे ना सोए।
जी।
हमने पार्टी ने मिल करके प्रशासन के साथ जो है वो जहाँ राशन वितरित किया। जब सेकंड दौर आया तो हमने फ्रूट, वेजिटेबल्स और अनाज लोगों तक जो है वो पहुंचाया। जहाँ जो जिनको धन का अभाव था हमने धन भी उन तक पहुंचाया। मैंने स्वयं कोविड सेंटरों का निरीक्षण भी जाकर के किया, समय समय के ऊपर हमने उसकी समीक्षा भी की।
जी।
आज उसके हालांकि सेकंड वेव के अंदर कुछ लोगों को जो है वो जान भी जो है वो बीच में गंवानी पड़ी, लेकिन हम कुल मिला के ये कह सकते हैं कि विकास के कामों को हमने कोविड में भी जो है वो थमने नहीं दिया।
जी।
हमने विकास की गति जो है वो कुटलैहड़ क्षेत्र के अंदर जारी रखी और आज इसी के कारण आज हमारे जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट हैं, जैसे बंगाणा में मिनी सचिवालय, वीडियो ऑफिस जो उन्नीस करोड़ रुपए की लागत से और दस करोड़ की लागत से बन रहा है, आज वो पूर्णता की तरफ है कि आज वो जो है वो बनने जा रहे हैं।
ठीक। जी। हम्म
वहीं हमने बंगाणा में अग्निशमन केंद्र, एक बहुत बड़ा रेन हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर जो पूरे प्रदेश के अंदर पायलट प्रोजेक्ट है समूर के पास, जिससे पाँच हजार कनाल जमीन सिंचित होने वाली है।
जी।
एक लैंग्वेज आर्ट एंड कल्चर्स का एक बहुत बड़ा भवन ऑडिटोरियम जो स्वर कोकिला स्वर्गीय लता मंगेशकर जी के नाम से जो है वो समर्पित किया गया, पूरे देश के अंदर ऐसा पहला स्टेडियम था जिसको माननीय मुख्यमंत्री जी ने स्वर कोकिला लता मंगेशकर जी के नाम से उसका नामकरण नामांकन किया गया।
जी।
तो ऐसे अनेकों हम प्रोजेक्ट्स जो है वो यहाँ पर लेकर के आए हैं।
ठीक है। एक सवाल मेरा आपसे ये भी है कि बैम्बू प्रोजेक्ट क्या है? बैम्बू प्रोजेक्ट, इसके अलावा बैम्बू को प्लास्टिक के साथ रिप्लेस करने की क्या स्कीम है?
बैम्बू प्रोजेक्ट माननीय प्रधानमंत्री जी का ड्रीम प्रोजेक्ट है कि बैम्बूज के प्रोडक्ट्स अगर सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाएंगे तो उससे गांव के अंदर सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की विशेषकर जो है वो आय जो है वो बढ़ेगी।
हम्म
और इसके लिए हम जहां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, रूरल डेवलपमेंट और इंडस्ट्री डिपार्टमेंट मिलकर के इस प्रोजेक्ट को जो है वो आगे के लिए चलाने जा रहा है। और इसके लिए पहले जो जगह सिलेक्ट की थी वो बाद में विभाग के द्वारा या जो टीम बैम्बू इंडिया के साथ हमने जो एम ओ you sign किया है कि हम टेक्निकल गाइडेंस वो देंगे, हम यहाँ पर हमारे सेल्फ हेल्प ग्रुप काम करेंगे और जो प्रोडक्ट तैयार होगा उस प्रोडक्ट को बैम्बू इंडिया जो है वो उसको बेचेगा, उसकी मार्केटिंग वो करेगा।
जी जी जी
उन्होंने जमीन जो है वो रिजेक्ट की, हम दोबारा से हम उस जो जमीन को जो है वो हमारी बटुई पंचायत घंडावल में जो है उसको देखता है और बड़ी जल्दी हम उसको शुरू करने जा रहे
जी। ऊना जिला परिषद को दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार मिला है पचास लाख का। सबसे पहले आपको शुभकामनाएं इसके लिए। आप इस पुरस्कार को किस तौर पर देख रहे हैं, उससे कितना फायदा होने वाला है?
हैं। मैं इसके लिए अपनी जिला परिषद को बधाई देता हूं। हमने ये यहाँ पर कुछ नई अनूठी पहलें हमने जिला परिषद के माध्यम से की हैं और उनमें से एक था ऊना सुपर फिफ्टी।
जी जी।
ऐसे ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कोटा, चंडीगढ़, दिल्ली नहीं जा सकते। वो बच्चे जो हैं उनके पेरेंट्स जो हैं वो खर्चा नहीं उठा सकते और ऐसे में प्रशासन ने और हमने जिला परिषद ने मिल करके ऊना सुपर फिफ्टी शुरू किया, जो हमारे सरकारी क्षेत्र के अंदर जितने भी स्कूल चलते हैं उनसे हमने एग्जामिनेशन डाइट के माध्यम से कंडक्ट कराया और उनमें से ऐसे पचास बच्चों को हमने सेलेक्ट पचास बच्चों को सिलेक्ट किया जिनको फ्री हम कोचिंग जो है वो देने जा उनको कोचिंग दी गई।
जी जी
हालांकि बीच में कोरोना का भी समय आया, तो ऐसे में भी हमने ऑनलाइन उनको कोचिंग जारी रखी और उसका परिणाम ये हुआ कि सात से ज़्यादा बच्चे जो थे वो इसमें सेलेक्ट हुए, एन I T में सेलेक्ट हुए। और बच्चों की तरफ से डिमांड आई कि अब जो मेडिकल क्लासेस भी चलाएं, इसके लिए लॉ को लॉ में एंट्री के लिए जो है वो जुडिशरी में एंट्री के लिए भी वो भी क्लासेस चलाएं।
जी।
तो इस बार हमने उसकी भी जो है वो शुरुआत की है।
जी।
दूसरा, हमने टेलीमेडिसिन सेंटर्स पूरे प्रदेश के अंदर स्थापित किए, उनमें से एक जिला ऊना में जो कि थाना कला में जो है वो चल रहा है, ये भी एक ग्रामीण क्षेत्र के अंदर जो है वो टेलीमेडिसिन की सुविधा जो है वो अपने ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर लोगों को दी।
जी
और वहीं अन्य हमने सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के माध्यम से बहुत अच्छा काम किया, उसके चलते हमारी जिला परिषद को जो है वो ईश्वर पंडित दीनदयाल उपाध्याय जो अवार्ड है उसे सम्मानित किया गया।
जी। ऊना की बात की जाए तो डेयरी एक्सीलेंस सेंटर यहाँ पर बन रहा है, इससे कितना फायदा होगा और युवाओं को भी कैसे रोजगार मिलने वाला है या फिर क्या फायदा युवाओं को भी?
मैडम, इसमें हमारा ये जो ग्रामीण परिवेश है और जो हमारा ऊना जिला है वो डेयरी के क्षेत्र में काफ़ी आगे है, लेकिन एक अपार संभावनाएं यहाँ पर डेयरी की है।
जी
अगर हम ऊना के नज़दीक का क्षेत्र को देखते हैं तो रोजगार लोग जो हैं वो स्वरोजगार के ऊपर जो है वो ज़्यादा है, और इसके लिए अगर नई तकनीक को जो है अगर अपनाते हैं तो इसे डेयरी के क्षेत्र के अंदर जो है वो ज़्यादा लाभ होने वाला है।
जी।
हमने लघु डेयरी के लिए स्वावलंबन योजना में भी व्यवस्था की है और हमने कहा कि एक डेयरी एक्सीलेंस सेंटर होना चाहिए। और अभी हाल ही में डेनमार्क में माननीय प्रधानमंत्री जी ने के सामने एक एम ओ you sign हुआ उसमें, और उसमें सैंतालीस साढ़े सैंतालीस करोड़ रुपए जो है वो खर्च होगा, बसाल में ये बनेगा।
जी।
और जब ये बन करके तैयार होगा तो पूरे उसके डेनमार्क की सरकार के सहयोग से यहाँ पर किसानों को आधुनिक डेयरी की जो है वो ट्रेनिंग अपने यहाँ पर दी जाएगी, जिसका निश्चित रूप से हमारे जो पशुपालक हैं एक बहुत बड़ा लाभ जो है वो उनको मिलने वाला है।
जी। ठीक है। अब क्योंकि बात यहाँ पर बेरोजगारी की अगर की जाए तो विपक्ष लगातार सवाल खड़े करता है कि बेरोजगारी आज प्रदेश में लगातार बढ़ती जा रही है, महंगाई भी बढ़ती जा रही है। आप चूंकि मंत्री भी हैं, आपके पास कई विभाग भी हैं, तो आप क्या ये कहना चाहेंगे कि कितना रोजगार यहाँ पर आपके विधानसभा क्षेत्र को मिला या फिर बतौर मंत्री आपकी तरफ से कितना रोजगार यहाँ पर दिया गया आपके अलग अलग विभागों के जरिए?
देखिए महिमा जी, जैसे ही हमारी सरकार बनी थी, मैं ये कहना चाहता हूँ कि ग्रामीण क्षेत्र के अंदर जो नब्बे दिन मनरेगा में लगते थे, माननीय मुख्यमंत्री जी ने उन्हें बढ़ा करके एक सौ बीस दिन किया था।
जी। जी।
और कोरोना के समय में बहुत बड़ा पलायन जो हमारे जो लोग भाई बंधु जो बाहर रेड़ी फड़ी लगाते थे, छोटा इसके इंडस्ट्री के अंदर काम करते थे, वो सारे बेरोजगार हो गए और सारे लॉकडाउन के अंदर Himachal Pradesh के अंदर आए।
जी।
और उन्होंने ग्रामीण क्षेत्र के अंदर जहाँ पर कृषि के ऊपर अच्छा काम किया, जहाँ पर उन्होंने बागवानी में जो है वो काम जो है वो आगे बढ़ाया, वहीं पर तुरंत रोजगार देने के लिए हमने मनरेगा का को जो है वो खुलापन उसमें लेकर के आए।
जी।
अगर किसी पंचायत का शेल्फ एग्जॉस्ट है तो हमने कहा उसमें भी कोई बात नहीं, वो लिख करके वीडियो साहब को देके हम उस काम को शुरू कर देंगे। और उससे जो बेरोजगारी का संकट जो आने वाला था प्रदेश के अंदर, वो उसमें आपने देखा कि वो देखने को नहीं मिला।
जी।
वहीं पर हम Himachal Pradesh के अंदर लघु डेयरी को, लघु पोल्ट्री को, गोटरी को हम Himachal Pradesh के अंदर ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर बढ़ावा दे रहे हैं।
जी।
और आपने देखा कि जो हमारी जी डी पी में जो हमारा कंट्रीब्यूशन उसमें जो था दो परसेंट का था, वो इस कोरोना के समय में बढ़ा साढ़े तीन परसेंट तक जो है वो हम प्रदेश के अंदर और देश के अंदर जो है वो पहुंचे हैं। तो एक बहुत बड़ा वर्ग जो है जिसको समाने की क्षमता जो है वो हमारे ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर है। और हम अब ग्रामीण अर्थव्यवस्था के ऊपर माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी यहाँ कहा कि ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर देते हैं, चाहे वो डेयरी का क्षेत्र है, चाहे वो पशुपालन का है, मत्स्य पालन का है, कृषि का है, और उसके पूरे अलाइड सेक्टर में, तो एक लाख करोड़ का जो है वो पैकेज दिया गया है।
जी जी, ठीक है
और आज हम अलग अलग विभागों के अंदर जो है अपने फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस जो है वो बना रहे हैं और उसके माध्यम से हम आगे बढ़ रहे हैं।
जी, जी। आपसे एक सवाल ये भी है, क्योंकि आपने बताया कि बतौर विधायक आपने ये ये काम किया, उपलब्धियां आपने गिनवाई, बतौर मंत्री आपने ये काम किया, लेकिन कुछ तो काम रह गया होगा, कुछ तो ऐसा होगा जो अभी तक नहीं हो पाया, या फिर किसी चीज में कोई कमी, या फिर आपका ये कहना है कि सब कुछ हो चुका है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, विकास कभी थमता नहीं है।
जी।
मेरी एक योजना, मैंने कुछ योजनाएं जब मैं मंत्री बना तो मैं लेकर के आया, उनमें से एक योजना थी और वो योजना थी गरीबी रेखा में जितने भी लोग हैं वो उस उन लोगों को जो है वो हम एक उनकी, जैसे हमारा बी पी एल में है, बी पी एल में एक पंचायत में साठ लोग हैं, हम ये चाहते थे कि वो साठ लोगों की एक बार हम काउंसलिंग करें और काउंसलिंग करके हम उनसे ये पूछें कि वो करना क्या चाहते हैं, हम उनके ग्रुप्स बनाएं, क्या वो पशुपालन में आगे बढ़ना चाहता है, क्या वो कृषि में आगे बढ़ना चाहता है, क्या वो रोजगार प्राप्त करना चाहता है, तो हम उसकी स्किल डेवलप करेंगे।
जी,
अगर वो पशुपालन में डेयरी खोलना चाहता है तो स्वावलंबन योजना में हम उसको डेयरी को लोन दे देंगे।
जी।
अगर वो एग्रीकल्चर करना चाहता है तो हम ट्रैक्टर्स के लिए उसको लोन दे देंगे, उसको पानी की स्कीम बना करके दे देंगे। और एक बार हम उसकी उसकी आय को जो है वो उसकी जो उसके काम को इनकम कार्ड के साथ जोड़ना चाहते हैं और वो उसकी इनकम बढ़ जाती है तो हम उसको बी पी एल से हम उसको वो से ऊपर उसको मान करके हम नया नया व्यक्ति को जो है उस बी पी एल में जो है वो लाने की हमारी योजना थी।
जी, जी।
लेकिन कोरोना के कारण दो साल हम ऐसा जो था वो नहीं कर पाए, ये थोड़ा सा मुझे उसमें
जी
मलाल जो है वो रहता है।
जी।
लेकिन मैं ये चाहता था कि जिस तरह से हमने Himachal Pradesh के अंदर खुले शौच मुक्त किया, सैचुरेशन तक हम उस योजना को लेकर के गए, हम Himachal Pradesh के अंदर मुख्यमंत्री गृहिणी
जी, ठीक है। वीरेंद्र कंवर जी, चूंकि समय थोड़ा कम है, समय थोड़ा कम है और इसलिए जाते जाते मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है, क्योंकि हम हर विधायक से पूछते हैं कि वो अपने कार्यकाल को दस में से कितना अंक देना चाहेंगे, आप दस में से खुद के कार्यकाल को बतौर विधायक कितना अंक देना चाहेंगे?
देखिए, मैंने मेरा एक जीवन का एक मेरी सोच रही है जो मैं वर्तमान में सोचता हूँ, और मुझे जो समय मिला था मैंने उसी समय कहा था कि मेरे लिए एक सुनहरी पल है और कुटलैहड़ के लिए भी सुनहरी पल है, और मैं इन सुनहरी पलों का पूरा सदुपयोग करूंगा और मैंने पूरा सदुपयोग किया है।
जी, जी। जी।
जो मैं करना चाहता था मैं किया है, और जो उस काम जो है वो बाकी चार पाँच महीनों में मैं उन कामों को पूरा करूंगा।
जी।
मेरे मन में कोई मलाल नहीं है, मैंने जितना सोचा था मैंने उससे ज्यादा काम किया।
हम्म, यानी कि आप खुद को दस में से दस अंक देंगे।
वो आप देंगे, मैंने तो जो कहा मैं संतुष्ट हूँ कि मैंने जितना सोचा था उससे ज्यादा काम किया।
ठीक है, आपका शुक्रिया Janta TV के साथ बातचीत करने के लिए। हमारे साथ वीरेंद्र कंवर कुटलैहड़ से विधायक, साथ ही कैबिनेट मंत्री जुड़े हुए थे।